येस हेलो आइस वेलकम टो नॉलेज़ बोक्स नॉलेज़ बोक्स में आप सभी काता है जो से स्वागत है तो आज हम आपको मिलाने वाले हैं एक ऐसी सक्सियस से जिनों ने SBI clerk and SBI PO का exam crack किया है और currently इस सेवा में continue है वो और उनका काफी लंबा चोड़ experience है banking exam को लेगे तो आपको थोड़ा सा टिफ्स देंगे और आपकी जो भी डाउट्स रहेंगे उन पर हम बात करने वाले तो स्वागत करना चाहूंगा मैं रोहिज संकर जी का सो रोहिजी वेलकम है आपका नॉलेज़ बोक्स के प्लेटफॉर्म पर थैंक्यों द्रिपार के सब्सक्राइब कि दिमाग में रहते हैं सर कि हम कितने घंटे पड़ें और क्या कंटेंट यूज करें वो सारी चीजें आज आपन डिस्स करने वाले हैं तो हलका सा एक बार आप अपनी जर्णी जो बैंकिंग एक्जाम को लेके रही वो थोड़ा सा आप स्टूडेंट से शेर कीजिए सब्सक्राइब कि मैंने कभी फॉर्मली कोई कोचिंग बैंकिंग बट मैं कुछ ना कुछ पढ़ता था और मेरी इसनिंग जो थी वह पहले से थोड़ा स्ट्रॉंग था तो मैंने कई सारे पिपर्स दिया है एस भी आई हो आई पीपीएस हो या फिर जो भी मनिकाल आता था वो दिया है लाई सी एयो और विद टाइम मैं इंप्रोवाइस करता गया आपने जो भी एक्जाम से ने दिया है तो फाइनली में एस बीड़ा थोड़ा डेट अब एसे भी जॉइन करना था तो मैं सारी जीजें काफी मैनत की है काफी लोगों को देखा है मैंनत करते हैं लोग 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 उसक्राइब टिप्स लिए तैंट आई हैं तो चली बहुत सारे कोश्चन से मैं लिक रख्के हैं एक एक पे अपन फोड़ी सी बात कर लेते है है तो पहला कोशन है रोहिजी की हम कंटेंट कौन सा यूज करें अभी सब्सक्राइब करें अगर उस एक्जाम के पन बात करें तो इस प्रेंट को कंटेंट कौन सा यूज करना चाहिए कंटेंट के अभी नोटिफिकेशन आ चुटा है तो हम लोग बेसिक्स की तरफ अगर बढ़ने लगेंगे तो शायद टाइम ना बचे हम लोग को कंप्लीट करें यह जो बहुत लोग स्टार्टिंग से पढ़ रहे होंगे स्टिल अगर हम कंटेंट देखे तो दो टाइप क और एक हमारा होता है कि हम लोग इस हिसाब से कोईशन सौल करना उसका तो उनके अंदर आप लोग कंटेंट के हिसाब से आप भी दिखाते हैं और तो मैं यह जैसे पॉंट है तो पॉंट में मैं हमेशा बोलता हूं कि सर्वेश बर्मा किस वन फबैस्ट बॉक्स जो हम लोग ले सकते हैं पर पॉर बेसिक काईंड ऑस कि हम बेसिक करना है स्बस्टेटे नहीं आता होर चाहां हमारे ट्रिक्स काम नहीं करता है वह आम लोग उस चीज़ से हम कांटेंट्स बहुत साइज चड़ी से आप लोग जासे हैं कि कई साथ देते हैं कि यह पॉपिक्स हैं इनका यह पॉमलेज रहते हैं कि कैसे सॉल्ट किया जाता है तो कंटेंट्स उस हिसाब समझ कर सकते हैं बट बेसिक बुक्स जो है हमेशा हमारे पास एक डेडी रफेंस के लिए पहले होना चाहिए लेकिन आपके अंदर एक स्मार्टनेस होनी चाहिए कुश्चन को कम समय में सोल्ट करने की अगर सीधा ट्रिक एंगे तो जब पेपर टाफ होगा तब आप कुछ नहीं कर पाएं तो आप अभी ना कभी अगर चलिए दूसरा कोशन है रोहिर जी कि सबसे बड़ा कोशन है आज के दिन में यह कि अभी सतरा तरिक तक फूम भड़ने वाले हैं लोग तो स्टूटेंस कंफ्यूज है कि हम कहां से फूम बढ़ें हम जहां पर ज्यादा सीट है वहां से बढ़ें जहां से बिलकुल कम है वह सब्सक्राइब को देना ही पड़ेंगा अब लोग हो सकता लोड़ा सा पढ़ लिखे कर भी बट आपको वहां सर्व करना है अगर आप पर जाओंगा और पांच-छे साल में वापस आ जाओंगा तो वह तक वेटिंग बहुत ज़्यादा है तो आप हो जाए रहे हैं अब मा सब्सक्राइब को समझना उतने तेज समझना आना चाहिए बट ऐसे जहां पर आप काम कर सकते हूं रियालिटी में जैसे गुजराइब करते हैं लोग बहुत अच्छे हैं अगर अगर जैसे और दूसरे स्टेट में तो मैं यह नहीं कहूंगा कि आप दूसरे स्टेट जाएं अब अपने स्टेट से बढ़ें बढ़ें अगर एहमदबाद सेर्कल में 900 सीट हैं और आपके च सब्सक्राइब तो कितने घंटे पढ़ना चीए स्टुडेंट्स को कुछ लोग ऐसे होते हैं जो समझ सकते हैं बट उनको 45 मिनट सब्सक्राइब होता है कि आपको क्या कूर्स करता है इसके लिए पास्ट पाइफ के जो पेपर हैं जो भी जिस साइट ता भी आपको प्रेशन्स मिल रहा है उनको फूड़ा एक दो दिन लगेगा बट आनलाइस करिए जो कि फ्रीक्वेंट वापस आते ही आते हैं हर साल उनको में वाइफर के कि इनने टाइम में मुझे इतना प्रेशन हो जाएगा कि आने वाले दिन पढ़ ही नहीं पाए बिल्कुल बिल्कुल आप चार से पांच छे मैक्सिम आपको पढ़ना चाहिए इससे ज्यादा हमारे नहीं होता है और हम जो भी आके पढ़ता है मुझे सकता है कि हमारे फ्रूटफुल ना रहे है थोड़ा सा प्राइम प्राइम प्रूटी डेज हो तो मैं कहूंगा कि आप उसको थोड़ा बढ़ा के च्छे साथ गंटे के पढ़ाई जो की एक सान नहीं हो बाट बाट के दो गंटे दो ऐसे करके लिए तो आप एक टार्गेट बना लीजिए मनलब डेली का बना लीजिए और आप उ सबस्क्राइब के लिए ताइम है कि आपको तीनों के क्विज़ करने हैं लोस पकड़ेगा और इसमें ऐक आपको घ्रके कि आप किसी टॉपिक में अगर आपको अभी तक नहीं आया है तो आपको आता है तो आप गुशिए और उसके अधर वाइस आप इसे टॉपिक्स पढ़ रहे हैं तो आपको बिल्कुल नहीं समझ आ रहे हैं और आप सिरीज कब से स्टाट कर देनी के स्टूटेंट्स को मैं बोलूंगा अभी से चालू करें नॉर्मली मैं देखा हैं के लिए दस जो भी टेस्ट के एक टेस्ट सीरीज आती है अगर आप दस वाली लेते हैं तो आप अपना त्रीडेस के हिसाब से रखिए कि तीस दिन के अंदर अगर आप पहले में से असी ला रहे हैं दूसरे में सत्कर ला रहे हैं तीसरे में फिर सी ला रहे हैं चौते में पचास ही ला रहे हैं तो वह एक इसका मतलब है कि आपको कुछ चीज नहीं समझ जाएं पर पहले पता आप पर प्रोग्रेशन अपर भी चल रहा है इसका मतलब है कि और फास्ट इंप्रूमेंट है उसके और एक और चीज़ पर बोलना चाहूंगा जो मैं करता था बरस नहीं एक घंटे का टेस्ट है तो मा आपका चाहिए आपका अन्सर का टरीका और आपके शाल्विंग का तरीका अलग हो तो ज्यादे आपने टेस्ट को उतना ज्यादा आपका Nori तेस्ट बेटर हो लो टेते नंबर देखता चोड़ देखता है जो गलत है वैसे नहीं प्रॉपर अनालेसिस यह किसाब से हमें पेपर देना है और उसका रिजल्ट आपको बहुत साथ तेजी से दिखाएं एक्जाम में क्या होता है कि एक तो क्या बैंकिंग एक्जाम शोट ली रहता है बीस-दिस मिनिट रहती आपको सेक्शन वाइस ठीक है तो काफ में ज्यादा टाइम लगा देते हैं या थोड़ा तो फोबिया रहता है डर रहता है तो उसे में माइंड सैट क्या होना चाहिए एक एक्श्पिरेंट का एक्जाम वोल में जैसे कि इंग्लिश में पैसेज लोगों का दद होती है पहले पैसेज को लेते हैं दस मिनट बरबाद करते हैं और उसके बाद पढ़ना है पढ़ना पढ़ेगा करने के लिए उससे अच्छा साइड रखिए उसके अलावा कि इंग्रिमिनरी में तो थर्टी में से माल लिए अगर फाइव या तैन क्वेश्टिंस पैसेज के आपने इस क्वेश्टिंस पर पहले फोकस करिए और इस क्वेश्टिंस तो आपका ज्यादा निकल जाएगा क्योंकि हमारा काम करता है थोड़ा रेस लेता है उसके पीजियर क्वेश्टिंस उठाइए कोई तरीका नहीं है कि हम फर्स से लास से परस्टिंस पकड़िए आप से साइड रखें दूसरे इने कॉलिटी हुआ चोटे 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 क्वेश्ट तरियो फिर पैसेज का कि इस पे पजल सब्सक्राइब क्योंकि मुझे पता है कि लोगों का टाइम इंडिस्टिंस किसी को टाइम इंडिस्टिंस आओगा सब्सक्राइब सब चीज़े नहीं तो आप उस चीज में टाइम ही वेस्ट मत करिए कि मेरको अलिगेशन शायद आ जाए तो मैं एक बार कि पढ़के देखता हूं मत पढ़िये क्वेश्टिंस आपको नहीं आता है छोड़ दिजे वो क्वेश्टिंस आगे बढ़िए अभी सबसे अच्छी चीज चीज लिए है कि लि चूट सकता है चूट सकता है उसको अपरचुनिटी समझ करें और हिंदी मीडियम वाले स्टूटेंस को थोड़ा सा क्या सजेशन देना चाहेंगे सर जैसे कि इंग्लिस को लेके बड़ाई फोबिया रहता है अना हिंदी मीडियम वाला बच्चा जो आता है वह सुरू से ज कैसे हो त्यारी करें इंग्लिस को लेकर इसमें कैसा है कि हम जब मैं कॉल्में पढ़ाऊ है बटामें एक चीज़ सिखाई जाती थी कि आप मन में पहले इंग्लिश से हिंदी से इंग्लिश करना इस दिन वह बंद हो जाएगा आपका इंग्लिश खुदबखुद सुदने हमारी आदत है हम पहले हिंदी में मन में प्रें करते है सेंटेंस पिर इंग्लिश में बोलना चालू करता है जिसमें गलतिया होगा तो हमines इन के बैहां गैदा से मैं जाहां बतिज मेरा से आप विछ इसे जाएगून गोईढ़ा अब चालेज दिन में आप इस पर आगर मैं बोलूगा कि इंग्लिश मूवीज देखिए सब्टाइटल के साथ मैं यह नहीं कहूंगा फुल टाइम होई अपने टाइम में एक वह जाएगा जो आप प्टरा रिलाक्स कर देगा प्लस वह इंग्लिश मूवी सब्टाइटल के स बच्चे इंग्लिश मीडियम के बच्चों से ज्यादा इंग्लिश को करके आते हैं वह हाट्वर्क और प्रैक्टिस तो प्रैक्टिस अगर आप करते रहेंगे आपका आजाएगा पैसेज बहुत हैं मार्केट के अंदर पढ़िए टाइम लगाए आप से सिनोनोनिम एंट जो सबको परेशान करते जिसका नाम है ठीक है और अच्छा कासा मार्जन है तो आप लोग जब करते थे तो पजल को कैसे अडल करते थे आप लोग जब आप इनिशली चालू करोगे तब बजल करने में लगता है उसके बाद एक घड़ मिनट उसके क्वेश्चिन जो हमें इतना प्रैक्टिस की तरफ के जाना है आप हमेशे एक स्टॉप वॉच्छ रखिए अपना उसको प्रेशन मत बनाए बट उस चॉप वॉच्छ रखिए और देखिया आपको किते मिनट में आप बना पना है उसको अलग रखिए हमारी स्पीड जब मैं स्टार्टिंग करता साथ तो मेरी स्पीड पांच एक मिनट के आप पास ती पॉच्छ चार मिनट में हो और इसमें भी सबसे अच्छी चीज यह अगर पाई चार्ट आए यह थोड़े पढ़ते हैं अधवाइस पाई चार्ट जल्दी कर सकते हैं बहुत इसली हो भी जाए एक वार आपने सॉल्ड पर ले तो पांच वेशन कंप्लीट भी हो जाते हैं आपको कुछ देखने की जड़त नहीं है तो पाई चार्ट पर फूक्स रखिए अपने टाइ आपको में पांच विद आंसर आपका कंप्लीट हो जाना चाहिए तो इसमें काफी एक्जाम देने वाले हैं कुछ लोग ऐसे भी हैं जो काफी लंबे समय से ट्यारी कर रहे हैं ठीक है और कुछ ऐसे भी हैं जो फ्रेशर हैं जो जिनका फर्स्ट एक्जाम हो गाई बैंक का ठीक है तो उनकी 40 दिन के स्रेटेजी किस तरीके से हो जिसे के एक्जाम में उनको अच्छा स्कूर मिल सके हैं हमारे पास बहुत है पहला होता है सेक्शनल का टॉप अब हमारे तीन पेपर है मान लो कि मैं अपनी बात मेरा पॉंट अच्छा नहीं है मेरा इंग्लिश मेडि उसको स्ट्रॉंग बनाने में लगा और सेवेंटी परसेंट अफ टाइम में लगे रहते हैं एक्चुली उल्टा करें आपका स्ट्रॉंग पॉइंट है जैसे की रीज़िए आप 35 में से लाने हैं पच्छेस नमबर अब उस पच्छेस को 30 30 को ला सकते हैं आपको थोड़ी किसी ही मेनद करने के सब्सक्राइब पढ़ेगी नाकि ज्यादा तो आप पहले उस पर फोकस करें इस ट्रॉंग को स्ट्रॉंगर बनाएं ताकि आपका नमबर बढ़ पर जाएं बढ़ने के लिए कि आप क्या चीज ऐसा कर सकते हैं जैसे इंग्रिश मेरा मीडियो कर तो मा सब्सक्राइब बारा पंद्रा नमबर आचा है बारा पंद्रा नमबर आगा है तो अगर आप इसको भी प्लस करेंगे तो आप सिक्स्टी एट सिक्स्टी नाइन सेवेंटी के आसपा स्कूर कर रहे हैं विदाउट गिवेंग एडिशनल टाइम और वहीं पर अगर आप को बैठके करते रहेंगे तो आप वह दोनों पच्छिस और बीस नंबर ही लाएगे और कॉंट पर आप जाल स आपका वो टाइम गया जब आप आपके वीक को स्ट्रॉंग तक तरहें चालेज दिन में स्टॉंग को स्टॉंग क्योंकि मैं बता रहा हूं मैं खुल स्टॉंग जब दिया था शिक्टीन में तो मैं अंडर्ड में से 93 मांस था, 93.75 ठीक है उसमें मेरे रिसनिंग में फुल इंग्लिश में मेरे एक आदा कुछ नंबर ही कटे था, मतलब मेरा कॉंट कम तो मेरे कॉंट को उत्ता ध्यान नहीं दिया, पकड़ा उसमें खुल ले था, इवन इसके अंदर भी में था तो मेरे 168 नंबर था, और 200, और सारे सर्कल्स की कॉप हल्मस मेरे पार ही, सब क्यों आपको दो ही चिर्वे को इतना ले आई कि आपका सेक्शनल कटा उफ्तार हो जाए, उससे एक तो नंबर उपर ही, टोटल नंबर था आपके स्ट्रॉंग सब्चक्ट लाके दे, चलिए, बहुत सारे कॉश्चिन साज मैंने कर लिया आपसे, ऐसा लग रहा हुआ कि आपकी काफी लंबी समय हो गया आपको बैंक में प्यों की पोस्ट पे तो कैसा एक्स्पीरियन्स है, एस बी आई प्यों को देखता है, और अंदर वालों की ऐसी हाल है, खासकर आउकिसर से, लेरिकल का टाइम लाइन गाइड है, तो लोग निकल सकते हैं, कि आपने काम करते हैं, कभी साटरडे संदेज भी नहीं पर हमें रोज जाना वहाँ जादा नहीं है, गवर्मेंट की पॉलसी बहुत जादा है, तो बहुत जादा बढ़ गया है, बैंकिन सेक्टर के लागा, प्ट वह हैं कि अगर आप काम करता हैं, तो बैंक इस वान ओन सब्सक्राइब करना पड़ता है और काफी प्रेशर है काफी है काफी एच्छी है सब्सक्राइब करना पड़े हैं बहुत सारी चीज़ों कि आप ग्यानी आदमें तो आपको सब्सक्राइब करते हैं कि आप ऐसे सब्सक्राइब करते हैं कि आप ऐसे स्टूडेंट्स को मांगदशन करते रहेंगे थायों क्या करते हैं जाली थे देनों